हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? सभी को मेरी वॉइस आ रही है? जल्दी से मुझे बता दीजिए, सभी को मेरी वॉइस आ रही है अच्छे से? आप सभी का स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर पार्ट ऑफ अनअकैडमी। जैसा कि आपको पता है, हमेशा की तरह 11 बजे आपके लिए सेशन है जो कि ऑलरेडी बन चुका था, तो डेफिनेटली लेना ज़रूरी था, तो आपके सामने मैं हाजिर हूं और जल्दी से सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए। आप सभी का तहे दिल से मैं स्वागत करता हूं और 11 बज चुके हैं, बहुत बढ़िया। तो सभी विद्यार्थी लगभग जुड़ चुके हैं और आप सभी से कहूंगा कि शेयर कर दीजिए वीडियो को, आप वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर दें, वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें आप लोग, जिससे कि जितने भी विद्यार्थी अभी तक नहीं जुड़े हैं वो सारे स्टूडेंट आराम से जुड़ जाएं। चलिए ठीक है ना, जो क्लासेस रेगुलर चलती है ना वो मंडे टू फ्राइडे होती हैं, है ना। इसलिए आपको लग रहा होगा कि आज सर ये क्यों पेपर लेकर आए हैं, तो मैं आपको बता देता हूं, जितनी भी क्लासेस जो हमारी चलती हैं, जो भी सभी एजुकेटर्स लेते हैं, वो मंडे टू फ्राइडे होती हैं। मंडे टू फ्राइडे तक आपको इसलिए पढ़ाया जाता है टॉपिक, जिससे कि आप दो दिन रिवीजन कर सके अपने लेवल पर और आप ये देख सके कि मेरा ये पार्ट छूट गया तो मैं इसे कवर कर लूं। फिर मंडे से जो टॉपिक कंटिन्यू चल रहे हैं वो चलते रहते हैं। तो ये एक इस तरीके की प्लानिंग होती है, ठीक है ना। तो सभी विद्यार्थी शेयर जरूर कर दें, लाइक जरूर कर दें वीडियो को, जिससे कि आप सभी मेरे साथ जुड़ पाएं, ठीक है। चलिए, very good morning, very good morning to all of you. और हम आज एएलपी की शिफ्ट थर्ड का पेपर करने वाले हैं। काफी अच्छा पेपर आया था, आपको नया कुछ सीखने को मिलने वाला है, तो आप तैयार हैं? सभी लोग नया कुछ बढ़िया सीखने के लिए तैयार हैं? तो डेफिनेटली बहुत बढ़िया सीखने वाले हो आप लोग, ठीक है ना। चलिएगा, तो सभी लोग जुड़ जाइए। और हमारा हंड्रेड डेज का प्लान अभी चालू है और चालू रहेगा जब तक कि हंड्रेड डेज नहीं हो जाते। थ्योरी पढ़ रहे हैं, बेस्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, पीवाईक्यू कर रहे हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कर रहे हैं। मंडे से सब कुछ कंटिन्यू है, मतलब ऑब्वियस सी बात है। अभी जो आपके सामने मैंने बोला कि मंडे टू फ्राइडे रहता है सारा काम, उसके बाद में अभी जो सैटरडे संडे है ये आपके लिए प्रैक्टिस सेशंस लिए जा रहे हैं, जिससे कि आपको पता चले कि लेवल क्या रहता है पेपर का। क्योंकि कुछ लोग क्या करेंगे, गुमराह करेंगे। मैंने भी आपसे कहा था कि पढ़ाने के लिए तो मेरा फाउंडेशन बैच आपने पढ़ा होगा, आप में से बहुत सारे विद्यार्थी मेरे फाउंडेशन बैच से अनअकैडमी पर जुड़े होंगे या फिर मेरे से अनअकैडमी पर एसएससी कैटेगरी में पढ़े होंगे। तो मैंने लेवल कहां टच किया था आप मुझे बता दीजिए। मैंने यहां से लेके यहां टच किया था लेवल, क्योंकि ऐसा आता है। लेकिन railway का जो लेवल है कैसा आता है वो भी मुझे पता है, इसलिए मैं आपको ये पेपर लेकर आया हूं, जिससे कि आप, कुछ लोगों को लगता है कि वो छूट गया लेकिन वो आएगा नहीं, ये बात है, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीजें कंटिन्यू रहेंगी मंडे से। होप सो कि मैं बिल्कुल परफेक्टली ठीक हो जाऊं और बढ़िया तरीके से सब चीजें चालू हो जाएं। जी हाँ, अभी <laughs> थोड़ा सा क्या है कि मतलब दवाई लेते हैं तो थोड़ा सा वो रहता है ना, हैवी डोज होता है, तो इस वजह से थोड़ा सा रहता ही है। तो आराम से ठीक हो जाएगा तब बढ़िया तरीके से back to the normal classes, सारी क्लासेस सुबह से शाम तक। हाँ, इसीलिए मैं थोड़ा अभी रेस्ट कर रहा था, ठीक है ना। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं चीज़ों को। ये साढ़े बारह बजे वाला सेशन है, S C F L C में अभी कंटिन्यू रहेगा। फिर इसके बाद मैं simple interest and compound interest start करने वाला हूं, है ना, मंडे से। मतलब मंडे से अभी तो S C F L C M चलेगा इसकी, क्योंकि मेरी अभी एक क्लास बाकी है, एक दो क्लास, उसके बाद मैं S I C I start करने वाला हूं, ठीक है। चलिए, तो जो भी टेस्ट हुआ था कल, जो टेस्ट हुआ था वो डेढ़ लाख बच्चों ने दिया था, है ना, एक लाख साठ हजार, एक लाख साठ हजार स्टूडेंट ने आपका ये टेस्ट दिया था। और आप देख सकते हैं कि फिर भी लगभग बहुत सारे स्टूडेंट ने दिया है, अच्छी बात है। आप भी दीजिए, जिन्होंने नहीं दिया है आप भी दीजिएगा, ठीक है। अब मैं आगे अगर चलता हूं तो मेरे साथ आप जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं from mathematic to math magic. मेरी फ्री क्लासेस भी अनअकैडमी पर चलती हैं। परसेंटेज मैं ग्यारह दस बजे वाली क्लास में पढ़ा रहा हूं दिल्ली पुलिस इन सभी के एग्जाम्स के लिए। तीन बजे मेरा एसएससी वाला क्लासेस चल रहा है, एसएससी कैटेगरी में ज्योमेट्री वहां पढ़ा रहा हूं, तो ये आप ले सकते हैं क्लासेस, ठीक है। और आप मेरा फाउंडेशन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं किसी भी अपकमिंग एग्जाम मॉडल के लिए, जैसे कि सीईटी आने वाला है, उसके लिए मैं अभी से तैयारी करवा रहा हूँ। सीईटी जो है उसके लिए मैं जो प्रिपरेशन करवा रहा हूँ अभी से करवा रहा हूँ मेरे फाउंडेशन कोर्स के माध्यम से। ये कोर्स किसी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से टारगेट नहीं कर रहा है। अगर आप टेंथ क्लास में भी हो, अगर आप ट्वेल्थ में भी हो, तो भी आप ये कोर्स ले सकते हो, क्योंकि आपको उस लेवल का बनना है जिस लेवल का लोग बनने की सोचते हैं ग्रेजुएशन के बाद में। तो मैं उस तरीके की तैयारी भी आपको करवा रहा हूं। ऑल इन वन कोर्स है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करने के बाद जो ये मेरा फाउंडेशन कोर्स है एसएससी एग्जाम्स में मिलेगा। उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर आपको जाना है। उसके बाद बारह महीने और चौबीस महीने का लेना है। कोर्स एक दो महीने में खत्म नहीं होगा, बारह महीने लगेंगे। एंटर रेफरल कोड में साहिल टेन कोड लगा देना है। ये आपका एक रेफरल कोड है जो अनअकैडमी पर आप लगाओगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अप्लाई कर दीजिएगा, सब कुछ अप्लाई हो जाएगा। साहिल टेन आपको बिना किसी गैप के लगाना है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। और कल आपका ये होने वाला है पेपर दिल्ली पुलिस का। तो चलिए शुरू करें आज का सेशन। हाँ, शुरू करें आज का सेशन। जल्दी से मुझे यस करके बता दीजिए, yes sir we are ready, start the session. Start करने वाले हैं सेशन को, जल्दी से मुझे बता दीजिए कि आप तैयार हैं, जल्दी से। चलो चलिएगा आगे चलते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से मुझे इसका आंसर देके बताएं क्या इसका आंसर आपका आ रहा है। कम ऑन, तीस सेकंड का टाइम मैंने दिया है इस क्वेश्चन के लिए, जो कि पर्याप्त एक समय है। कैसे कर सकते थे इस क्वेश्चन को देखिएगा जरा। तीस सेकंड का टाइम मैंने आपको दिया है, जो कि पर्याप्त एक समय है। कैसे कर सकते थे इस क्वेश्चन को देखिएगा जरा। इस रूट 225 को निकाला तो 15 आया, इस 15 को 274 में जोड़ा, इस 15 को 274 में जोड़ूंगा तो दो सौ नवासी आएगा, जो कि हमारे 17 का रूट होता है। इस 17 को अगर 32 में जोड़ा तो उनचास आता है, जिसका रूट होता है 7। और इस 97, 93 को अगर 7 में जोड़ा तो 100 आता है, और 100 का जो रूट होता है वो होता है 10। कल भी मैंने आपसे डिस्कशन किया था मेरे दोस्तों कि स्क्वायर और स्क्वायर रूट में से किसके ज्यादा प्रश्न देखने को मिले। इसे कहते हैं परफेक्ट एनालिसिस। मैंने कहा था कि स्क्वायर रूट के देखने को मिलेंगे, भरोसा नहीं होगा तो पेपर देख के पता लग जाएगा। आगे मैं अगर आपके सामने चलता हूं तो आपका इसका आंसर 10 आ गया होगा। जो भी प्रश्न आप सही करते हो उस पर आप बता दीजिएगा कि सर मैंने ये सही किया था, लास्ट में पूछूंगा, ठीक है my dear. चलिएगा, आराम से कर सकते थे। ये लीजिए अगला प्रश्न। हर तरह के प्रश्न आए हैं, ये पेपर का प्रश्न है, मैंने नहीं बनाया है, ध्यान रखना, तसल्ली से करिए। टाइम सब हो गया। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, जिन स्टूडेंट को नहीं आता वो ध्यान से सुनना। और मेरे विद्यार्थी आ, सर एनटीपीसी की, मेरे प्यारे दोस्तों, कितने स्टूडेंट्स को मैं बता देना चाहता हूं, जो हमारी एनटीपीसी सफलता बैच की क्लासेस हैं वो सोमवार से शुक्रवार चलती हैं। सैटरडे संडे को आपको रिवीजन का समय दिया जाता है और मंडे से जो टॉपिक चल रहा है वो कंटिन्यू होता है। आज ये आपके सामने प्रैक्टिस सेट कराए जा रहे हैं, पूरी प्लानिंग सेट है ऑलरेडी, तो बिल्कुल भी टेंशन ना लें आप लोग, ठीक है ना। चलिएगा, अब ये क्वेश्चन देखिए सोलह, मैं आराम से समझाऊंगा, किसी को तकलीफ तो नहीं है ना। मैं दो या तीन मेथड से समझाता हूं, अगर आपको चैप्टर आता भी नहीं है ना तो भी समझ में आ जाएगा। अब देखिए कैसे करना है। सोलह छात्रों के समूह द्वारा औसत अंक बीस था, सोलह छात्रों के समूह द्वारा औसत अंक बीस था। एक छात्र ने समूह छोड़ दिया जिसके परिणाम स्वरूप शेष छात्रों का औसत अंक इक्कीस हो जाता है। ठीक है, लेकिन एक अन्य छात्र इसमें शामिल हो गया तो परिणाम स्वरूप छात्रों का औसत अंक बीस पॉइंट पांच हो गया। तो समूह को छोड़कर जाने वाले छात्र और समूह में शामिल होने वाले छात्र का औसत बताइए। सबसे पहले करेंगे बेसिक, सब लोग सामने देखें क्योंकि हो सकता है कि आपको समझ में आ जाए, वरना फिर आपको वीडियो रिपीट करना पड़ेगा। सोलह छात्रों का बीस औसत है तो क्या हम योग निकाल सकते हैं क्या? किसी भी किसी भी अंकों का योग निकालना हो तो औसत में संख्या का गुणा कर दिया जाता है, ये सभी को पता होना चाहिए। सोलह संख्या है, बीस आपका औसत है, तो बीस औसत है, इसमें सोलह का गुणा कर दिया, तीन सौ बीस अंक आ गए। यहां तक आप मेरे से गुस्सा तो नहीं है ना सर, ये कैसे आ गया? पहली लाइन को पढ़कर पहला स्टेप आपने जमा दिया इस तरह से। अब एक छात्र ने समूह को छोड़ दिया, यानी कि अब छात्र छोड़कर चला गया। आराम से सुनना, एक छात्र समूह को छोड़कर चला गया, यानी कि अब पंद्रह में से कितने बचेंगे, सॉरी सोलह में से अब कितने बचेंगे? बोले गुरुजी अब पंद्रह बचे, और औसत कितना हो गया, इक्कीस हो गया। अब मैंने जब पंद्रह गुणा इक्कीस किया, गुणा करने का तरीका सुन लो, इसको बीस मान लो आप, मानो ना बीस मानो तो सही, मान लिया गुरुजी बीस, तो पंद्रह गुणा बीस करेंगे तो बोले गुरुजी तीन सौ, और एक और है तो पंद्रह एकम पंद्रह कितना होगा, तीन सौ पंद्रह। यहां तक कोई दिक्कत? यहां तक कोई दिक्कत? सर ऐसे क्वेश्चन एनटीपीसी में आएंगे क्या? अरे भाई ये एएलपी का पेपर है, railway का ही पेपर है, railway ने ही लिया था और एनटीपीसी में भी ऐसे ही आएंगे, इससे टफ भी हो सकते हैं, है ना। चलिए ठीक है, तो क्या हम ये देख सकते हैं कि जो आदमी गया उसकी आयु मतलब उसके अंक कितने थे, जो आदमी चला गया उसके अंक कितने थे, पांच। वो चलो देख लेंगे। अब क्या हो रहा है, एक अन्य छात्र शामिल हो गया, आ गया भाई, अब शामिल हो गया, अब शामिल हो गया तो फिर से सोलह हो गए, और औसत अंक कितना हो गया, बीस पॉइंट पांच, बीस पॉइंट पांच। अब इस बीस पॉइंट पांच को अगर मैं लिख सकता हूं इकतालीस बटे दो, तो आपको कोई दिक्कत है क्या, ये बता दो। नहीं होनी चाहिए। इंटू सोलह, दो से काटा मैंने इसको आठ बार, आठ एक, देखो फिर वही वाली बात, आठ को चार से करेंगे तो तीन सौ बीस और आठ तीन सौ अट्ठाईस। अब आप मुझे बता दो यार, सिंपल सा लॉजिक पूछ रहा हूं आपसे, ये आदमी जो निकला था उसकी कितनी थी, पांच, और जो आया है उसकी कितनी है, जो आया है उसकी कितनी है, किसके रेस्पेक्ट में निकालोगे आप, तीन सौ पंद्रह के रेस्पेक्ट में कितनी है, तेरह। तो कुल मिलाकर दोनों की आयु हो गई अट्ठारह, मतलब अंक मान लो, अंक औसत पूछा गया है, आंसर कितना आ जाएगा, बटे दो नौ। क्वेश्चन में ट्विस्ट ये था कि आपको इस क्वेश्चन को कंटिन्यूअस लेकर चलना है, ब्रेक नहीं करना है। आप ये मत सोच लेना कि यहां से तुलना की जा रही है, नहीं, यहां से ऐसे क्वेश्चन एक्चुअल, हाँ ठीक है, ठीक है ना, ये आपके सामने जो क्वेश्चन है ना, ये एक्चुअल क्वेश्चन है और इस तरह से इस पैटर्न पर चल रहा है, समझ रहे हो मेरी बात, इस पैटर्न पर चल रहा है। यहां से रेस्पेक्ट मानना है तीन सौ अट्ठाईस को, कितना आया तेरह, जो नया आया है उसका तेरह था, तेरह जोड़ दिया, आंसर आ गया। क्लियर है क्या? शॉर्ट मेथड बता देता हूं सर, इतना बड़ा करना पड़ेगा क्या, कोई शॉर्ट बताइए। तो आप शॉर्ट समझ लीजिए, ये तो बेसिक था, उम्मीद करता हूं बेसिक आपको क्लियर भी हो गया होगा, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, शॉर्ट समझिए जरा। अब सर शॉर्ट बताएंगे आपको, जो कि मैं पढ़ाता भी हूं, है ना, जो कि मैं एवरेज में सब स्टूडेंट को यही पढ़ाता हूं। आदमी क्या कर रहा है, लेफ्ट कर रहा है। अब लेफ्ट करे चाहे ज्वाइन करे, हमें लेना देना नहीं है। सुन लो मेरी बात, अब औसत अंक बीस है ना, इससे लेना देना है। औसत अंक बीस है, आदमी छोड़ रहा है तो माइनस सोलह में से कितना चला गया, एक, एक, औसत अंक कितने हो गए, औसत कितना हो गया इक्कीस, बढ़ गया ना तो प्लस का एक।
तो यहां से कितनी निकल कर आ रही है, 20, 15 माइनस 15 5, तो जो गया है उसका आ गया 5। इसी प्रकार अब आपको क्या लेना है, अब 21 हो जाता है, 21 के रेस्पेक्ट में आदमी ज्वाइन कर रहा है, ज्वाइन करने के बाद 15 में एक ज्वाइन कर रहा है और औसत कितना घट गया, 20.5 हो गया, आधा घट गया, तो कितना हो गया 21 माइनस 8 13, तो 13 और 5 18 बटे 2, वही काम हो गया ना, वही काम हो चुका है। क्लियर है? दोनों तरीके से, दोनों तरीके से काम करवा दिया। नहीं आता ठीक है, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा, चिंता वाली बात है ही नहीं। चलिए अगला प्रश्न ये रहा, करके बताएं जामा पहनाएं। कम ऑन, टाइम सब कर देते हैं, जरा इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। और जितने भी विद्यार्थी मेरे को देख रहे हैं और सुन रहे हैं, जो सिंप्लीफिकेशन हमारा चल रहा है वो मंडे टू फ्राइडे चलता है। मंडे टू फ्राइडे जो बैच चल रहा है वो मंडे टू फ्राइडे चलता है। सैटरडे संडे प्रैक्टिस सेशंस होते हैं। ओके, क्लियर रखना कि कहीं ये सोचने लग जाए कि सर वो सिंप्लीफिकेशन कहां गया, वो स्क्वायर रूट से शुरू होगा, है ना, ध्यान रखना। अब ये क्वेश्चन देखिए, इतने रुपए में क्या किया, खरीदता है, ठीक है भैया, 25% का लाभ। अब ये लाभ क्या होता है, आंसर तो आ रहे हैं यार, बहुत बढ़िया। लाभ क्या होता है, ये 25% क्या होता है, 25% होता है 1/4, यानी कि ये अगर इसका क्रय मूल्य है जो कि वास्तव में होगा, तो यह इसका लाभ होता है। तो हम यहां कह सकते हैं क्रय मूल्य, तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा 5, क्योंकि क्रय मूल्य में एक रुपए का लाभ हुआ तभी तो आपका विक्रय मूल्य निकल कर आ गया। ये सीपी मतलब है क्रय मूल्य, एसपी मतलब है विक्रय मूल्य।
गुरुजी ठीक तो है, ये समझ में तो आ रहा है, लेकिन बात क्या है ये बताओ। यहां बोला गया है कि एक अंडे का विक्रय मूल्य बताओ, तो कुछ अंडे 19.20 रुपए प्रति दर्जन। क्या हमें इसने बेवकूफ समझा है क्या? क्वेश्चन ने बिल्कुल समझ समझा तो है। बोला कुछ अंडे, अरे कुछ अंडे की क्या जरूरत है, जब बोल रहा है 19.2 रुपए में एक दर्जन का मतलब होता है 12 अंडे, तो 12 अंडों का 12 का भाग देने पर एक अंडे का क्रय मूल्य निकल कर आ गया कितना, बारह एकम बारह, बारह छिंग बहत्तर, एक पॉइंट छह रुपया। तो चार अनुपात बराबर अगर एक पॉइंट छह रुपया है तो एक चार से काटा पॉइंट चार आ गया, तो विक्रय मूल्य कितना हो गया, पांच गुणा पॉइंट चार, दो रुपया। तो एक अंडे का विक्रय मूल्य दो रुपये निकल कर आ गया। क्लियर है? क्लियर हो रहा है my dear? Yes या नो? समझ में आ रहा है? यस या नो? ये एबिलिटी डेवलप कर रहा हूं मैं, ये चिंता मत करना, ये आपकी प्रिपरेशन का एक पार्ट है कि जो चीजें एक्चुअली क्या होता है, क्लासेस अपनी जगह होती हैं हमेशा, क्लासेस जो चल रही हैं वो बैच है, लेकिन क्वेश्चन को कराना, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्यों करा रहा हूं, पेपर करा रहा हूं पूरा। यार पेपर आता कैसे है, मिक्स क्वेश्चन का पेपर कैसे आता है, और मैं किन किन चैप्टर में वीक हूं, ये अभी बता देना मेरे को। और आपसे मैं प्रॉमिस लेता हूं कि मुझे हर एक विद्यार्थी ये कमेंट करेगा कि सर मेरे से ये ये क्वेश्चन नहीं हुए थे, मैंने क्वेश्चन नंबर डाल रखे हैं। आराम से घर पे बैठना और पीडीएफ में जब डालूंगा तो उसमें से देख के लिख लेना, चाहे भले से, लेकिन लिखना जरूर, सर इस चैप्टर का क्वेश्चन मेरे से नहीं हुआ। क्यों, इससे क्या होगा मैं बताता हूं, उससे आप खुद ये सोच पाओगे, खुद को पता लगेगा। जब तक आप खुद नहीं पता लगा पाओगे ना, तब तक आपका काम ही नहीं होने वाला है कभी भी। ये एक प्रिपरेशन की पार्ट है, प्रॉमिस करना मेरे से इस बात का। ये चीजें मैं बहुत अलग करवा रहा हूं आपसे, कोई टीचर नहीं कहेगा आपसे ये बात करने के लिए। मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मुझे पता है कि स्टूडेंट को ये पता नहीं चलता कि क्या वीकनेसेस हैं, तो वो पता लगाएंगे हम, चिंता ना करिए। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न ये बड़ा शानदार है, आप एक बार ट्राई करिए, मैं खूब सारा समय देता हूं, काफी पॉपुलर प्रश्न है।
टाइम सब हो गया, क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, नहीं आया होगा, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं उस चीज को कि आपको ये क्वेश्चन नहीं भी आता। काफी सारे विद्यार्थी देख रहे होंगे और उनको पता होगा कि सर ये क्या आ गया, जबकि प्रिपरेशन काफी दिनों से चल रही है, पहली बार ही पढ़ना शुरू किया हो। देखो बारह x square minus a x plus seven, a x square plus nine x बराबर तीन का केवल एक समाधान है, तो ए की वैल्यू क्या होगी अगर एक ही सकारात्मक हल है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, आप मुझे बात बता दें कि भाई अगर एक ही समाधान है ए का और रूट रिपीटेड है, तो आप मुझे बताएं यह प्रश्न किसका है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। किसका क्वेश्चन है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। द्विघात समीकरण कहा जाता है जिसे, द्विघात समीकरण। और अगर मैं आपसे बोल देता हूं कि आपके जो मूल हैं, जो रूट हैं, वह इक्वल हो, तो कौन सी शर्त आती है, कौन सी कंडीशन आती है? आप पहले तो कंडीशन बताएं। जब आपके मूल इक्वल हो, जब आपके रूट इक्वल हो, तो कौन सी कंडीशन आती है ये मुझे बताएं। तो सर आपने हमें बताया था, पढ़ाया था, हम सीखे नहीं, बस d बराबर जीरो। अब सबसे बड़ा प्रश्न है ये d क्या होता है? इसको कहते हैं d b square minus four a c. बोलो हाँ या ना? बोले हाँ सर, ये तो पढ़ा है हमने, ये तो हमें समझ में भी आता है। और ये क्या होना चाहिए? जीरो के बराबर। अब ये सब चीजें कहां से आएंगी? क्वाड्रेटिक इक्वेशन से ही आएंगी, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को कैसे किया जाए? अब आप कहोगे कि सर वैल्यू पुट कर लेते हैं, ये भी सही तरीका है, बुरी बात नहीं है, बिल्कुल भी बुरी बात नहीं कहूंगा मैं। अगर आप वैल्यू पुट करके देखोगे तो भी आंसर आ जाएगा, लेकिन आपको तीन वैल्यू पुट करनी पड़ेंगी। अब आप क्या चाहते हो? अगर मैं वैल्यू पुट से इसको करता हूं तो मुझे देखो तीन बार वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। देखो दो रखा मैंने यहां पर, तो यहां पर आ गया बारह एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस सात, ठीक है, बारह एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस सात बराबर, मैंने यहां पर वैल्यू रखी कितनी, यहां पर मैंने रखा कितना, दो एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस तीन, ठीक है my dear. मैंने इक्वेशन देखी कि बारह एक्स स्क्वायर में से दो एक्स स्क्वायर गए, दस एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस का चार बराबर जीरो।
तो मैंने यहां देखा minus b, b square minus four A C, तो एक सौ इक्कीस minus four into A into C, तो क्या जीरो आ रहा है क्या? Not equals to zero. तो ये वाला काम खत्म हो गया, मतलब ये गलत है, ए बराबर दो आपका गलत है, गलत है भाई। चीजें क्लियर हो रही हैं, समझ में आ रहा है, ठीक है। वैल्यू पुट से किया तो गलत आ गया ए बराबर दो रखने पर। सर फिर आप क्या करें, अब मुझे समझ में आ गया कि ए बराबर दो रखने पर नहीं आया, फिर मैंने ए बराबर चार रखा, तो बारह एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस सात बराबर चार एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस तीन। हालांकि सॉल्व करना तो आसान है इस चीज को, क्योंकि बारह में से चार जाएंगे तो आठ एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस चार, लेकिन आपको देखते ही पता लग जाएगा कि डी जीरो होगा नहीं होगा। बी स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, तेरह का स्क्वायर है ना, ये बी होता है, माइनस फोर ए इंटू सी, क्या जीरो हो रहा है क्या? नहीं हो रहा, ये भी खत्म हो गया। इसी प्रकार चार भी उड़ गया। अब बारी आती है तीन की। अब बारी किसकी आती है? तीन की। दो गलत है, चार भी गलत है, अब तीन की बारी रखते हैं। बारह एक्स स्क्वायर, ए की जगह मैंने तीन एक्स रख दिया, प्लस का सात बराबर तीन एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस का तीन। इधर आ गया तो कितना आ गया, नौ एक्स स्क्वायर माइनस का बारह एक्स, ठीक है ना, नौ एक्स स्क्वायर माइनस का बारह एक्स प्लस का चार बराबर जीरो। बारह का स्क्वायर बी स्क्वायर एक सौ चौवालीस minus four A into C, क्या बराबर जीरो आ गया? यस, यानी कि आपका जो आंसर है वो सही आ चुका है सी। किस किस को ये मेथड समझ में आ गया? किस किस को ये मेथड समझ में आ गया? हाँ, इतना टाइम होता ही नहीं है। हाँ, इतना टाइम होता ही नहीं है, ऐसे थोड़ी ना होता है सर, ये तो हमें आता ही नहीं है, हमने तो कभी सीखा ही नहीं है। एक्सक्यूजेस एक्सक्यूजेस एक्सक्यूजेस, सिर्फ और सिर्फ। मतलब इंसान करना तो जल्दी चाहता है लेकिन समझना नहीं चाहता, ये सबसे बड़ी समस्या है, है ना? बिल्कुल है, लेकिन क्वेश्चन को समझना बेहद आवश्यक है, वो जरूरी है। ये क्वेश्चन ऐसे ही होगा। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, इसका बेसिक है, जरा समझिए बेसिक क्या कहता है। बेसिक समझने की कोशिश करना, बेसिक समझाता हूं, ठीक है। चलो, पेपर में जो क्वेश्चन आएंगे उनमें से आपको ऐसे क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। railway का ही पेपर है, ये मत समझ लेना कि किसी और का तो पेपर नहीं करा रहे, railway का ही पेपर है, जो कि जबकि एक साल दो साल पहले का पेपर है, ये सोच लेना। तो अब क्या लेवल रहेगा ये समझ लेना, ठीक है। और मैं पूरी तैयारी करवा रहा हूं, ये ध्यान रखना, ये मेरा प्रॉमिस है। मैं अगर आपको मान के चलो लड़ना आग से है और मैं पानी में तैरना सिखा रहा हूं, लड़ना आग से है और मैं पानी में तैरना सिखा रहा हूं, तो कुछ कर पाओगे क्या? तो मैं कैसे बचा के ले जाऊंगा आपको बताना। मुझे पता है कि यार निकलना तो आग से होकर ही है, तो आग में चलना सिखाऊंगा यार। अब ये नहीं नहीं सर आग तो जलाती है, भाई जाना ही ऐसे है, आगे चलना तो पड़ेगा। चलिए हाँ, अब देखो मेरे सामने कोई भी एक्सक्यूज मत दिया करो, टाइम ज्यादा लग जाएगा, बड़ा टाइम की चिंता है, दो साल से टाइम नहीं लग रहा है, दो साल में तो सीख जाते अभी तक। देखो हाँ चलिए आगे चलते हैं। अब इस चीज को समझने की कोशिश करना कि सर कैसे करेंगे। बारह एक्स स्क्वायर, इस ए को इधर लेकर आ जाओ, ठीक है, माइनस ए एक्स, एक्स के कोफिशिएंट को इधर लेकर आ जाओ, सात माइनस तीन बराबर जीरो। मैंने क्या देखा, एक्स स्क्वायर मैं कॉमन ले लेता हूं तो बारह माइनस ए मेरे पास आ गया। अगर मैं माइनस कॉमन ले लेता हूं तो कितना बचेगा, a plus nine x plus चार। अब ये परफेक्ट क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई ना, ये परफेक्ट क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है। अब इसको सॉल्व कर लो। हम किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को देखते हैं तो ये होता है हमारा b, तो b square minus four a c बराबर जीरो। सॉल्व कर लेते हैं, ए स्क्वायर प्लस अट्ठारह ए प्लस इक्यासी, वही है ए प्लस बी का होल स्क्वायर कल सिखाया था ना सिंप्लीफिकेशन में, यहां भी काम आता है, इसलिए सब कुछ पढ़ा रहा हूं, है ना। सोलह इंटू बारह करेंगे तो कितना निकल कर आ जाएगा, बारह छह बारह इंटू सोलह करेंगे तो हमारे सामने निकल कर आ जाएगा छह दूनी बारह, वन नाइनटी टू, ठीक है, हाँ ठीक है ना, माइनस सोलह ए बराबर अपना हो जाएगा जीरो, ठीक है my dear. सोलह ये होगा ना, माइनस है और प्लस हो जाएगा शायद, प्लस सोलह ए। यहां तक कोई दिक्कत है क्या सर? एक्स स्क्वायर कॉमन कैसे ले सकते हैं?
मतलब कौन सी गणित सिखा रहे हो भाई? एक्स स्क्वायर कॉमन क्यों नहीं ले सकते हम? जब यहां पर आपका एक्स स्क्वायर इसमें भी है, एक्स स्क्वायर इसमें भी है, तो क्यों कॉमन नहीं ले सकते हो बताओ? ले लिया मैंने, बारह माइनस ए बच गया, ले सकते हो ना कॉमन, क्या दिक्कत है बताओ मेरे को, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम बात करते हैं आगे तो कितना निकल कर आ रहा है, ए स्क्वायर प्लस चौंतीस ए, यहां से कितना निकल कर आया एक सौ ग्यारह माइनस का बराबर जीरो। अब टुकड़े कर लो इसके, एक सौ ग्यारह के टुकड़े करेंगे, कितना आ रहा है सैंतीस गुणा तीन आ रहा है ना। अब यहां प्लस डोमिनेट कर रहा है तो यहां कौन डोमिनेट करेगा, माइनस वाला बड़ा होगा, प्लस वाला छोटा होगा, तो ये हमारा राइट आंसर है। ठीक है, कॉन्सेप्ट है, तगड़ा क्वेश्चन कहते हैं इसको। इग्नोर करके चले जाओगे क्या? पूरा टारगेट पूरा करना है ना, तो भागो मत, सिखाऊंगा ये सब चीजें, ये सब चीजें सिखाऊंगा, लेकिन सीख लो कि कैसे होती हैं चीजें, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन ये लीजिए, करके बताइए क्या होगा आंसर इसका। करो करो करो। प्रश्न समाप्त। ये फिर से अपने पास क्वेश्चन आ गया कि पचहत्तर सौ सतहत्तर को एक पूर्ण वर्ग बनाने के लिए सबसे छोटी संख्या क्या घटाई जानी चाहिए। स्टूडेंटों को पता ही नहीं है। मंडे को यही कराने वाला हूं, ठीक है ना। मंडे को जो क्लास होगी हम ऐसे ही क्वेश्चन करने वाले हैं, इसलिए पढ़ा रहा हूं सेलेक्टिव चीजें। ये भी स्क्वायर रूट ही है। आ जाओ, कुछ लोगों को ट्रिक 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 चाहिए होती है, मैं वो बताऊंगा, लेकिन बहुत तरीके से बताऊंगा। पहले पहले बताऊंगा बेसिक, फिर बताऊंगा ट्रिक। आ जाओ, पिचहत्तर सौ सतहत्तर है। मैं सबसे अच्छा तरीका क्या मानता हूं भैया, देखो आराम से भाग विधि द्वारा निकालो।
दो दो के जोड़े बना डालो। अब पिचहत्तर जो है ये किसके स्क्वायर के पास है? तो आप ये कहोगे सर ये तो आठ के पास है, क्योंकि नौ नाम इक्यासी ज्यादा निकल जाएगा, तो आठू आठू चौसठ। तो ये कितना निकल कर आ रहा है, पांच में से चार गया तो एक, सात में से छह गया तो एक। फिर जो ये दो का जोड़ा है ना, ये पूरा का पूरा नीचे उतर जाता है, और जो आपने भागफल लिया है उस भागफल को यहां हम जोड़ देते हैं, तो आठ और आठ सोलह आ गया। अब ये शर्त होती है, ये सारी शर्त है, ये हम सीखे हैं और जिनको आता है वो सीखते रहें। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि यार यहां क्या रखूं मैं जिसे यहां रखने पर इसके पास पहुंच जाऊं। आराम से सोचकर बताना। सेम अंक रखा जाएगा, यहां पर भी समान अंक होगा, समान अंक होगा, और यहां पर भी वही समान अंक होगा। सोच समझ के मुझे बताओ, आराम से बताओ। टाइम चाहे कितना भी लग जाए, टाइम की कोई जरूरत है, टाइम की कोई बाउंडेशन है? कोई बाउंडेशन नहीं है, मेरे लिए भी नहीं है और आपके लिए भी नहीं होनी चाहिए। अभी आप सीख रहे हो, है ना। चलो, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि सभी स्टूडेंट मुझे जवाब दे रहे हैं, जैसा कि मुकेश कुमार दे रहे हैं, तृप्ति जांगिड़ दे रही हैं आंसर सेवन रखेंगे, मृत्युंजय दे रहे हैं सेवन रखेंगे। वेल डन, वेल डन, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। यहां पर आप सेवन रखेंगे। अब जैसे ही आप सेवन रखेंगे तो सेवन का अगर इससे गुणा कर रहे हैं, 167 का अगर आप सेवन से गुणा कर रहे हैं तो कितना आया, सात सात उनचास, सात छिंग बयालीस और चार छियालीस, सात एकम सात और चार ग्यारह सौ उनहत्तर। तो कितना निकल कर आ रहा है, आठ। यही फालतू है, इसमें यही फालतू है। अगर ये घट जावे ना, इसमें से अगर ये घट जावे तो पूर्ण वर्ग बन जाए संख्या। तो बस आंसर आ गया आठ। अमन कह रहे हैं सर थोड़ा फास्ट। अमन हाथ जोड़ता हूं भाई यार, फास्ट नहीं हो पा रहा यार, समझना दो मेरे को। तुम फास्टों के चक्कर में क्या होगा कि और जो स्टूडेंट है जिनको समझना है वो भी रह जाएंगे। फास्ट कैसे कर लूं यार, आप खुद सोचो ना अमन यार, फास्ट कह रहे हो, फास्ट किस चीज का फास्ट, कौन सी जल्दबाजी है मेरे को भाई, जल्दबाजी हो रही है कुछ?
बहुत लोगों को जल्दबाजी बहुत होती है क्योंकि होशियार हैं खुद बहुत ज्यादा, ऐसा मत करो भाई, है ना। चलो, तो यहां पर हमने देखा आठ घटाने पर, ये तो है इसका बेसिक। अब सर इसका शॉर्ट कुछ हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। अगर आप मेरे से स्क्वायर पढ़े थे कल, जो कि मैं मंडे को भी शुरू करने वाला हूं कि how to recognise this type of question easily, ठीक है ना, ठीक है ना, आराम से देखते हैं। मैंने देखा पिचहत्तर सौ सतहत्तर, देखा ना मैंने, आप पिचहत्तर सौ सतहत्तर में से ये घटाते मान लो तो कितना निकल कर आता, ये निकल कर आता। आप पिचहत्तर सौ सतहत्तर में से अगर आप छह घटाते तो कितना निकल कर आता, पिचहत्तर सौ इकहत्तर निकल कर आता। आप पिचहत्तर सौ सतहत्तर में से पांच घटाते तो पिचहत्तर सौ बहत्तर निकल कर आता। आप पिचहत्तर सौ सतहत्तर में से अगर आप आठ घटाते तो आपका पिचहत्तर सौ उनहत्तर निकल कर आता। अब बताऊंगा कॉन्सेप्ट, जादुई तरीका, ये तो जानना जरूरी है, मैं इसको कभी भी इग्नोर नहीं कर सकता। अगर मैं आपको ये तरीका पहले बता रहा हूं ना तो मेरे से बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है इस दुनिया में, और या फिर मैं आपको बेवकूफ बना रहा हूं। अगर ये पहले मैं बता रहा हूं, ये सबसे बेस्ट तरीका है जो आना चाहिए, ये फुलफिल हो या ना हो लेकिन ये आना चाहिए। इस क्वेश्चन में ये लग गया, मैं बड़ा खुश हो गया। चलिएगा, आदित्य सिंह कह रहे हैं इतना स्लो पढ़ाओगे तो टेंथ का पेपर भी नहीं निकलेगा, ये तो गवर्नमेंट का एग्जाम है, आप भी जानते हो ये बात। आदित्य कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हो? एनटीपीसी की। कब का नोटिफिकेशन आया हुआ है? दो साल हो गए, अभी भी सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ तुम्हारा। टाइम बहुत होता है इंसान के पास तैयारी करने के लिए, इसलिए दिया जाता है कि आराम से तैयारी करे और जिससे कि वो साठ मिनट में चीजों को कर पाए, ठीक है। सिखाने के लिए स्लो ही सिखाया जाता है, है ना, ध्यान रखना। टीचर तुम नहीं हो, टीचर मैं हूं, तो मुझे पढ़ाने दो। तो देखिएगा जरा चीजें क्या हैं। यहां पर मैं ये कहना चाहता हूं कि क्या केवल अगर एक जीरो हो तो कभी भी वो परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है क्या? बोलो।
क्या कोई एक जीरो हो तो क्या परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है क्या? नहीं बन सकता, कभी भी नहीं बन सकता। क्या कोई भी स्क्वायर आपने 24 तक, क्या कोई भी स्क्वायर 24 तक आपने देखा हो जिसके पीछे इकहत्तर आता हो तो मेरे को बता दो। कोई भी देखा हो जिंदगी में जिसके पीछे इकहत्तर आता हो। ये क्वालिटी जो बता रहा हूं, जो सब लिखाऊंगा कॉपी में, चिंता ना करो। कोई देखा है आज तक जिंदगी में? होता ही नहीं, होता ही नहीं है। अच्छी बात है सर, इकसठ होता है, इकसठ मैं एग्री करता हूं, इकसठ होता तो मान जाता, एक बार को सोचता। इकहत्तर कभी जिंदगी में नहीं होता। दो ये कभी आता ही नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर में दो कभी आएगा ही नहीं। उठा के देख लो आप, कोई दो वाला परफेक्ट स्क्वायर बन ही नहीं सकता। आंसर क्या बचा? डी। तो ये बेस्ट तरीका है। सारे तरीके हैं मेरे पास। लॉन्ग मेथड जो गवर्नमेंट एग्जाम को निकालने के काम नहीं आएगा, शॉर्ट मेथड जो एग्जाम को निकालने के काम आएगा, लेकिन आने दोनों चाहिए जिससे कि टेंथ का भी निकल जाए और गवर्नमेंट एग्जाम भी निकल जाए, है ना। और सिखाएं दोनों जाने चाहिए आपको, जिससे कि चीजें आपको समझ में आने लगे, है ना। चलिए, एक घंटे में पांच कर, हाँ चंदन गुप्ता पढ़ाई कर लो डियर, मैं मैं आपको सिखा रहा हूं, है ना, चिंता मत करो प्लीज, है ना, प्लीज कॉर्पोरेट। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, करके बताओ। टाइम सब हो गया। अब क्वेश्चन इजी भी आते हैं कुछ। अब कुछ लोग ऐसे कहेंगे ऐसे भी आते हैं क्या सर? अब जैसे आते हैं वैसे बता रहा हूं। 8.5% है, 6 साल की बात की गई है। अब 8.5% दर है, 6 साल आपका समय है और 2000 रुपए पर ब्याज पूछा गया है, तो क्या करोगे? 8.5% को मैं 17/2 लिख सकता हूं क्या? हाँ लिख सकते हो, बात तो बराबर है। 6 साल की अगर मैं बात करता हूं तो 6 से गुणा कर दूं क्या? कर दो सर।
तीन। तो क्या हम ये कह सकते हैं इक्यावन परसेंट आ गया? बिल्कुल आ गया, यही तो ब्याज है इक्यावन परसेंट। कैसे आया मैं दोबारा बता रहा हूं, दर को समय से गुणा करना ही तो ब्याज होता है। सर इक्यावन परसेंट किसका? ये पोस्ट प्रश्न है मूलधन का। तो दो हजार का इक्यावन परसेंट करेंगे तो आपका आंसर निकल कर आ गया होगा एक हजार बीस, विकल्प नंबर बी। अच्छा लग रहा है लाइक खींच के करो सब लोग, आराम आराम से आपके लिए ही पढ़ाया जा रहा है, चिंता ना करो, ये सब काम की चीज है, है ना। चलिए अगला प्रश्न ये लीजिए, come on come on come on come on come on, answer दीजिए, बहुत बढ़िया। अब देखो तरीका देखो, अरे क्वालिटी तरीका बताऊंगा, लेकिन शुरुआत तो हमेशा बेसिक से की जाती है ना। शॉर्ट चाहे प्ले, शॉर्ट चाहे छक्के उड़ाने हो, लेकिन जिसको प्लेड करना नहीं आता वो कभी भी छक्के भी नहीं मार सकता, ये ध्यान रखना आप लोग। और जो कोच होता है, जब कोचिंग लेते हो आप, तो हमेशा क्रिकेट कोचिंग में हमेशा पहले आपको प्लेड करना सिखाया जाता है कि कितनी टाइमिंग के साथ आप प्लेड करते हो। तो वही चल रहा है यार, सब चीज क्रिकेट है, पढ़ाई क्रिकेट है पूरी की पूरी, देख लेना चाहे कभी भी। तीन दर्जन छत्तीस अमरूद नब्बे रुपए में है, छत्तीस अमरूद नब्बे रुपए, दो सौ चालीस के कितने के होंगे? अरे भाई मुझे पता है छत्तीस अमरूद नब्बे रुपए के हैं। अब नब्बे का कोई गुणज है क्या दो सौ चालीस, ये बताओ। नब्बे का कोई मल्टीपल है क्या दो सौ चालीस, आप बताओ है क्या? सोच के बताओ है क्या? नहीं। तो फिर क्या करें सर, दिमाग लगाना पड़ेगा। नब्बे का नहीं है तो क्या हुआ, मान के चलो नब्बे रुपए में अगर छत्तीस अमरूद आ रहे हैं तो तीस रुपए में कितने आएंगे? तीस रुपए में बारह आएंगे, सही है ना। अब तीस का तो है, हाँ आठ गुना, आठ गुना कर दो, नाइन्टी सिक्स आंसर आ गया।
हर चीज का तरीका होता है, लेकिन पहले समझे तभी तो। मैं एक पर क्यों लेके जाऊं? आप सोचते हैं कि मैं एक अमरूद का निकालूंगा, फिर मैं कहूंगा कि अच्छा एक रुपए में कितने अमरूद आएंगे। मैं इस क्वेश्चन को लेंदी भी कर सकता था, कैसे करता? छत्तीस, एक रुपए में आ रहे हैं एक बटे छत्तीस, दो सौ चालीस रुपए में दो सौ चालीस का गुणा, ऐसे भी कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, बात बराबर है। ठीक है my dear, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। आपको हजारों लोग गुमराह करेंगे, है ना, मुझे पता है। एक्चुअली क्या होता है, मार्केट में अभी कोई फ्री नहीं पढ़ा रहा है आपको, है ना। अब जब मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना, तो क्या हो रहा है कि लोगों को लग रहा है कि पढ़ा क्यों रहा है, तो इसलिए आपको मार्केट में बड़ा तगड़ा गुमराह किया जाएगा, और ये सबसे बड़ी चीज है इस समय। तो प्लीज आप डिस्ट्रैक्ट मत होइएगा, जिंदगी खराब हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है, खराब हो जाएगी। अभी भटक जाओगे ना तो लटक जाओगे, ये समझ लेना। ये मेरी पर्सनल सलाह है, अगर कुछ मानते हो तो मान लेना, वरना कोई बात ही नहीं है। मैं पढ़ा ही रहा हूं, जो पढ़ेंगे वो तो पढ़ेंगे ही, ठीक है ना। और जो लिख रहे हैं ना उनसे भी यही कह रहा हूं कि तुम भी अपनी जिंदगी खराब कर रहे हो। अब ये क्वेश्चन हो गया भाई, अगला प्रश्न ये है, अब इस क्वेश्चन को करके बताओ क्या आंसर आएगा। टाइम सब हो गया, इस क्वेश्चन का आंसर आपको देते हैं हम लोग कि भाई क्या है, जरा समझने की कोशिश करना। ये दे रखा है three into one minus six minus का थ्री। आप कभी सोचते हो क्या ये क्या है? ये होता है मॉड्यूलस, जिसको कहते हैं मॉड, कभी भी कहते हैं मॉड। हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देगा, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देगा, always gives Positive, so minus three will be plus three, option number A. ठीक है, इसलिए एक एक चीज बता रहा हूं क्योंकि मेरा उद्देश्य केवल क्वेश्चन को भगाना थोड़ी ना यार। जिसको नहीं आता उसको ये समझ में आ जाए कि अच्छा मुझे यहां से ये सीखने को मिल गया। नहीं आता तो मैं पढ़ाऊंगा ना हर चीज, मैंने मना थोड़ी ना किया। हर चैप्टर चल रहा है ना हमारा मंडे टू फ्राइडे, सफलता बैच में चल रहा है, सुबह ग्यारह बजे चल रहा है तो चलता ही रहेगा वो। अब अगला टॉपिक स्क्वायर रूट है, तगड़ा पढ़ाया जाएगा, ऐसा पढ़ाया जाएगा कि जिंदगी में आपने नहीं पढ़ा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लो करके बताओ। टाइम सब हो गया। देखो क्वेश्चन को देखो, दो सहभागियों एम और एन ने एक कार खरीदी। एम अपने हिस्से के लागत के तीन बटे सात, तीन बटे सात, तो मैंने मान ली लागत उसकी सात है। हमेशा जो नीचे का हिस्सा है ना, ये वाला डिनोमिनेटर कहते हैं इसको, हमें सिखाया जाता है बचपन में, इसको हर कहा जाता है, डिनोमिनेटर कहा जाता है। आपने काफी सुना होगा इसके बारे में, बोलो सुना नहीं सुना? जो हर होता है ना, इसे यहां मान लेना चाहिए हमेशा। मान लो कि यही पूरा है, मान लो यही पूरा भाग है। हमेशा ये करना, मैं आपको ये प्रूफ करके दिखा दूंगा कि साहिल सर हर क्वेश्चन को इसी से करेंगे। अब जो भी नीचे वाला भाग होगा ना, डिनोमिनेटर होगा, हर होगा, उसी को ही हम पूरा मान लेंगे, यही पूरा भाग है। सर इससे क्या फायदा होता है सब पता लगेगा। तो m को क्या मिल रहा है, हिस्से का तीन बटे चार, तीन बटे सात, तो सात का तीन बटे सात यानी कि तीन हिस्सा और मिलता है, और दो ही लोग हैं तो n को कितना मिलेगा, चार मिलेगा। भाई जब m को तीन मिल रहा है तो n को कितना मिलेगा, चार मिलेगा। M ने n की तुलना में इतने रुपए कम दिए, कितने रुपए कम दिए, इतने रुपए कम दिए, इतने रुपए, कितने रुपए हैं, एक रुपया। ये रुपया नहीं है लेकिन ये एक अनुपात है, ये एक अनुपात कितने रुपए के बराबर है? इकतीस हजार पांच सौ चालीस। तो कार में डील कितने की हुई? कार की डील कितने की हुई? बोलो बोलो बोलो, कार की डील कितने की हुई? एक रेशो बराबर इकतीस हजार पांच सौ चालीस है तो सात का गुणा कर दो, तो सात चौके अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस और दो सैंतीस, सात एकम सात और तीन दस, सात तीन इक्कीस और एक बाईस, जीरो सात सौ अस्सी। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ गया। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ चुका है। सर चार कैसे आया सर? राजू भाई तो वही तो बता रहा हूं कि तीन बटे सात, मान के चलो आप दो लोग हो घर में और टोटल आपके घर में है चीज सात, अब एक को तीन मिल गई तो दूसरे को चार ही तो मिलेगी यार, ये सोचो ना आप, तो यही तो सिखा रहा हूं मैं बस। भाई अच्छा लग रहा है ना यार, दिल से लाइक करो। मुझे है ना सिर्फ और सिर्फ आपसे एक ही चीज चाहिए, लाइक और बहुत सारा शेयर और बहुत सारा प्यार, बस। मैं निकलवाऊंगा पूरी की पूरी मैथ, ये मेरी गारंटी है। अब आप विश्वास करो तो अच्छी बात, नहीं करो तो अच्छी बात। क्यों? क्योंकि हो नहीं सकता ना, जब तक मैं करके ना दिखा दूं तो रिजल्ट में सब पता लगेगा, लेकिन पढ़ाया पूरा सटीक जाएगा। बस ये लीजिएगा। अगला प्रश्न ये रहा, करके बताओ। क्या क्वेश्चन है। अब मेरा तरीका अलग है। अब ये क्वेश्चन कहते हैं कि सर किसका है, मैं कहता हूं कि कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, सिर्फ कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। ये आपको एक दे दिया, वृत्तखंड पूछा है कि भाई इस वाले भाग का क्या होगा, x का मान ज्ञात करिए कि ये केंद्रीय कोण क्या बनेगा। क्षेत्रफल की बात की गई है, तो आप मुझे एक चीज बताओ, एक चीज बताओ, पूरा गोला, पूरा गोला कितने डिग्री में होता है? ये पूरा गोले की अगर बात करूं तो अगर इस सेंटर पर अगर ये पूरा कोण बना हो तो ये 360 डिग्री का कोण होता है। ये है सर पूरा हिस्सा, हमेशा ध्यान रखना भाई, एंगल में पूरा हिस्सा क्या है, 360 डिग्री, यही तो है। इसका पांच बटे अठारह ही तो निकालना है, वही तो आपका एक्स है। ओ ए पी बी का क्षेत्रफल वृत्त के क्षेत्रफल का पांच बटे अठारह भाग है। ओ ए पी बी इसका जो एरिया होगा वो अंतरित कोण इसी के बराबर ही तो होगा। तो पूरे हिस्से का पांच बटे अठारह निकाल लो। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, सीख रहे हो ना, धीरे धीरे ही सीखा जाता है चीजों को, ये ध्यान रखना। समझ में आ रही है बात, चीजें क्लियर हो रही हैं? तो 100 डिग्री आपका आंसर आ गया। कितने लोगों का सही आंसर आ गया मुझे यस करके बता दें, आंसर भी नहीं आया तो लाइक करके बता दें कि सर हमें क्लियर हो गया। अगला प्रश्न आप करके बताएं, नहीं आता है कोई बात नहीं, मैं समझाऊंगा ना। अब देखो <laughs> अब वो भी कमेंट आने लग गया, इतना इजी क्वेश्चन आता है क्या एग्जाम में? मैं कितनी बार कह चुका हूं क्वेश्चन एग्जाम में हर तरह का आएगा। चलो भैया इस क्वेश्चन को भी करके दिखा देते हैं, जामा पहना देते हैं। पाइप ए बी सी किसी खाली टंकी से जुड़े हैं, जुड़ने दो। पहले दो पाइप, पहला पाइप 4 घंटे, दूसरा पाइप 10 घंटे में टंकी को भर सकता है, तीसरा पाइप 6 घंटे में खाली कर सकता है, 6 घंटे में खाली कर सकता है। तो आपसे अगर मैं बात करना चाहूं तो हमेशा क्या लिया जाता है, इन तीनों का लघुत्तम समावर्तक लिया जाता है। क्या होगा, 60। सर ये क्या है, यही टंकी की टोटल क्षमता है। सर 60 ही क्यों लिया भाई, इसलिए देखा मैंने 60 कि नीचे 4 है, 10 है और 6 है, तीनों से भाग चला जाना चाहिए। सर कुछ और क्यों नहीं ले लिया? मैं पूछा कि क्या लूं, बोले 30। मैंने कहा यार 30 में 4 का भाग कैसे जाएगा? बोले ठीक है 30 मत लो, 120 हाँ ले सकते हो, टिपिकल कैलकुलेशन पड़ेगी। इसलिए हम लीस्ट कॉमन मल्टीपल लेते हैं, इसलिए एलसीएम कहा जाता है। लेने को तो आप 480 भी ले सकते हो, लेने को तो आप 960 भी ले सकते हो, लेने को तो आप आगे कुछ भी ले सकते हो, लेकिन यहां लिया जाता है हमेशा एलसीएम इन तीनों संख्याओं का। ये तरीका है, ऐसे मैथ पढ़ाई जाती है, आप समझो चीजों को। अब जब ठीक है, अब मैंने चार का जब भाग दे दिया तो कितना आया पंद्रह, दस का दिया तो कितना आया छह, और छह का दिया तो कितना आया माइनस का दस। अब बोला गया है तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है तो आधी भरी हुई टंकी, क्वेश्चन में ट्विस्ट है भाई, आधी टंकी है, तीनों पाइपों को अगर खोल दिया जाएगा तो ग्यारह की रेट से भरा जाएगा, ठीक है, और आधी टंकी यानी कि तीस यूनिट, साठ नहीं है, आधी टंकी ग्यारह की रेट से भरने में समय कितना लगेगा, तीस बटे ग्यारह। आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। आ रहा है क्या? हाँ ठीक है, आंसर आ रहा है क्या सबका? जल्दी से मुझे बताओ। आधी, मैं एक एक चीज को पढ़ा करो, है ना, मैं तीन चार चीजें आप में डेवलप करूंगा। मैं आपकी कमी बता देता हूं क्या है, मैं आपको है ना आज कमी भी बताऊंगा आपकी, एक्सेप्ट कर लेना। कुछ लोगों को लगता है अरे सर, मतलब मैंने हमेशा देखा है, मैं भी मानता था पहले कि हम कमियों को अपनी कमजोरी समझ लेते हैं, हम भागते हैं कमियों से, ये हमारी कमी है, इसको देखना ही नहीं है, इसको अलग रख दो साइड में, अड़ेगी जब अड़ जाएगी, लेकिन अभी इसको नहीं देखना। अरे उसको देखना पड़ेगा वरना फिर फेल हो जाओगे ना। चलिए अभी कमी को सुधारने का वक्त है, सुधार लो। अगला प्रश्न ये है, तो चलिए समय आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का। टाइम सब हो गया, आंसर आ रहा है क्या? ठीक है, पांच साल के लिए साधारण ब्याज की नौ परसेंट की दर से एक्स को निवेश करता है और उतना ही ब्याज मिलता है जितना कि आठ साल के लिए उस रेट से मिलता है। काम खत्म, दो सेकंड का काम है। अगर डायरेक्ट पता है डायरेक्ट कर लो, नहीं पता तो कोई बात नहीं। मैं डायरेक्ट कैसे कराता हूं और नहीं पता है कैसे कराता हूं वो देखिए, वो भी आसान है। एक्स निवेश किया, नौ परसेंट की रेट है, समय है पांच साल, यही तो होता है ब्याज, बराबर कर दो वाई। अब छह पॉइंट पच्चीस क्या होता है, यहां बच्चा करता है परेशानी। अब मैं कुछ लिख दूंगा ना तो उनको समझ में नहीं आएगा कैसे लिखा। मैं इसको पच्चीस बटे चार लिखूंगा, आपको दिक्कत हो जाएगी दो मिनट में, सर ऐसे कैसे लिख दिया, हमें तो पता ही नहीं है, जबकि ये पच्चीस बटे चार ही है।
छः पॉइंट पच्चीस होता है एक बटे चार परसेंटेज, तो छः चौके चौबीस और एक पच्चीस बटे चार, और समय कितना है आठ साल। अब सॉल्व कर लो और क्या है, परसेंटेज से परसेंटेज चला गया, चार से गया दो बार, पांच से गया पांच बार, और आंसर आ गया एक्स अपॉन वाई का दस बटे नौ। ऑप्शन नंबर बी आंसर आ जाएगा। ठीक है, ठीक है my dear, option number B आपका राइट आंसर आ जाएगा दस बटे नौ। अच्छा लग रहा है लाइक करते रहिए, बढ़िया तरीके से पढ़ते रहिए, ठीक है ना। हाँ अच्छा, होमवर्क सबने कर लिया? सैटरडे और संडे का होमवर्क सबने कर लिया? जो मैंने कल वाली वीडियो कल वाली वीडियो में नीचे फाइल पिन करके दी थी, कर लिया? एक तो पता है मैं सब चीजें बताता हूं, लेकिन स्टूडेंट को पता नहीं कंफ्यूजन ही रहता है। सब चीजें कल बताई थी मैंने, सारी की सारी चीजें कि पीडीएफ यहाँ नीचे डलवा रहा हूं, कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगी, लेकिन फिर भी ये अगला क्वेश्चन है, देखो करके बताओ कैसे करेंगे हम लोग। नहीं कपिल, साढ़े बारह बजे वाली क्लास और ग्यारह बजे वाली क्लास जो चलती है वो मंडे टू फ्राइडे होती है, है ना। टाइम सब हो गया, कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? सर हमें नहीं आता। मैं तो कहता हूं कि बढ़िया है नहीं आता, क्यों? अब आसान हो गया ना। अब कैसे करें सर? सबसे बढ़िया तरीका, एक्स को कुछ भी मान लो, लेकिन ऐसा मत मानो जिससे आपके आंसर लाने में इनकन्वीनियंस या फिर असुविधा हो।
सर ये क्या मतलब हुआ, बात तो वही पड़ गई ना, वो मानो लेकिन वो भी मत मानो। मैंने कहा जैसे कि मान लो आप ये सोच रहे हो कि मैं x को जीरो मान लूं, तो मैं कहूंगा कि यार x को जीरो मान लोगे तो आप ऑप्शन में जाओगे तो दो एक तरीके से मिल जाएंगे, प्लस आठ और माइनस आठ, तो कोई मतलब नहीं रह गया ना। इसलिए x बराबर जीरो मत मानो, क्या x बराबर वन मान सकते हैं? हाँ, यस, अलाउ है। अब आप में से कोई स्टूडेंट है जो बहुत ज्यादा बुद्धिशाली है, उसके दिमाग में एक सोच चल रही होगी कि यार ये मास्टर खुद की बातें बताता है, हम तो x बराबर 140 मानेंगे, तो आप क्या करोगे सर? तो मैं उससे एक बात कहूंगा कि यह भी सही है, यह भी सही है, लेकिन यह सोच लेना कि x आपको यहां पुट करना पड़ेगा तो 140 का स्क्वायर करो, ये सब काम करना पड़ेगा। तो हमेशा अवॉइड किया जाता है, हमेशा अवॉइड करो बड़े डेटा को, बड़ा डेटा अवॉइड करो हमेशा, कि बड़ा बड़ा डेटा मुझे नहीं रखना है, ठीक है। तो ये अलाउ मैंने कर दिया। तो अब आंसर देखो, एक रखने पर कितना आया, पांच माइनस तीन, पांच, एक प्लस चार, एक प्लस चार, है ना, तो ये कितना हो गया, दस हो गया, दस माइनस यहां पर कितना हो जाएगा, एक रखने पर दो, सात और माइनस एक, तो ये हो जाएगा अट्ठारह, अठारह हो रहा है, दस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और दस सॉरी सत्रह होगा, है ना, सत्रह होगा ना, सत्रह होगा, दस माइनस और माइनस माइनस प्लस और सत्रह हो गया ना, यहां से आ गया पांच और तीन आठ, सब पांच में से तीन गए तो दो, और यहां हो गया पांच और दो पंजे दस माइनस सात और माइनस एक, ठीक है, चलो भाई सत्रह हो गया। अब ऑप्शन में एक रख के देखो किसमें सत्रह आ रहा है, माइनस एक प्लस का दस माइनस का आठ, सत्रह आ रहा है, अरे नहीं आ रहा, माइनस का एक प्लस का दस प्लस का आठ आ रहा है, बी आंसर हो गया आपका, बी आंसर हो गया। क्लियर है माय डियर, चीजें क्लियर हो रही हैं, चीजें क्लियर हो रही हैं, ये सारी चीजें हैं। पता है कुछ लोगों को अभी ऐसा लगता है कि यार दो मिनट में पढ़ा दो सर, ये काम कर दो, कितनी आसान लगता है ना सब कुछ, मेहनत समझ में नहीं आती है लोगों को, सच बता रहा हूँ। कोई आपको ऐसे नहीं पढ़ाएगा, हर एक चीज को बता रहा हूँ क्यों रखनी है, कैसे रखनी है, है ना, ध्यान रखना, ठीक है। चलिएगा अगला प्रश्न ये लीजिए, करके बताइए, आंसर देके बताइए जल्दी से, कम ऑन, देकर बताएं।
टाइम सब हो गया। काफी सारे विद्यार्थियों का यह कहना है कि सर यहां माइनस वन का स्क्वायर है। अब यही तो गलतफहमी है हमारी। अगर मैं आपसे बात कहना चाहता हूं कि माइनस एक्स का स्क्वायर करता हूं that is equals to x square, अगर मैं माइनस एक्स स्क्वायर करता हूं तो वो ये चीज नहीं है। ओके, समझने समझने का है। अब क्या बोला गया है, राज इक्यावन किलोमीटर जाता है प्रति घंटे, ये स्पीड है उसकी, और एक निश्चित दूरी है, इतने घंटे में तय करता है, तो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, तो डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इनटू टाइम। डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इनटू टाइम। अगर मैं स्पीड की बात करूं तो कितनी आ रही है, इक्यावन किलोमीटर पर आवर। इक्यावन किलोमीटर पर आवर को अगर आप देख रहे हैं, समय कितना लग रहा है, तीन दूनी छह और एक सात बटे तीन घंटे, तो आपकी दूरी कितनी आ जाएगी, 119 किलोमीटर। अब बोला गया है कि अड़सठ किलोमीटर की रफ्तार से उसी दूरी को तय करने में, यानी कि 119 किलोमीटर को ही अगर मैं तय कर रहा हूं और मेरी स्पीड कितनी है, 68 है, तो मेरा टाइम कितना लगेगा। तो मैंने 17 से काटा इसको सात बार, 17 से काटा इसको चार बार, सात एकम सात, तीन बटे चार, यानी कि हमारे सामने आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आंसर आ रहा है। ठीक है, अब सब कुछ लिख के बताया है कि 119 कहां से आया। अब उसको 17 का पाड़ा नहीं आता तो स्टूडेंट ये कहेगा कि टीचर गलत पढ़ा रहा है या टीचर ने समझाया नहीं। तो ये काम आपको स्वयं करना पड़ेगा, ये आपकी कमी है, है ना डियर। चलिए, हाँ, और भाई लाइक वाइक करते रहिए ना। चलिए अगला प्रश्न, ये लो भाई करके बताओ कितने लोग इस क्वेश्चन को करते हैं।
टाइम सब हो गया। पंद्रह साल पहले श्याम है ना प्रभात की तुलना में दुगनी आयु का था। एक तरफ श्याम है और एक तरफ प्रभात है। श्याम प्रभात से दुगनी आयु का था। यह बात है पंद्रह साल पहले की, ध्यान रखना, एक एक चीज पता लगा लेना। पंद्रह साल पहले और पांच साल बाद पांच बटे आठ होगा। मेरी बात को सुनो यार, एज का गैप कितना है? पंद्रह साल पहले, पंद्रह साल पहले, फिर प्रेजेंट आएगा कहीं ना कहीं, बोलो पंद्रह साल पहले फिर कहीं ना कहीं प्रेजेंट आएगा, ये है वर्तमान और ये क्या होगा फ्यूचर। ठीक है, पंद्रह साल पहले वर्तमान और फ्यूचर, तो पंद्रह साल पहले वर्तमान से पंद्रह साल और वर्तमान से पांच साल का फ्यूचर, तो बीस साल नहीं आ गया क्या? ये समझने वाली बात है। तो बीस साल, अब ये पांच बटे आठ ऐसे दे रखा है, हमें तो पता ही है आठ बड़ा होगा तो आठ इधर आएगा बड़े की साइड ही, और पांच इधर आएगा। लड़ाई कंसेप्ट देखना कैसे लगता है, लड़ाई कंसेप्ट, पांच दूनी दस, आठ एकम आठ, पांच दूनी दस, आठ एकम आठ, दस में से आठ गए तो दो अनुपात, और बीस पंजे सौ और आठ दूनी एक सौ साठ, तो बीस पंजे सौ और एक सौ साठ, तो एक सौ साठ में से सौ गए तो साठ, तो एक रेशो की वैल्यू आ गई तीस आ गई। श्याम की वर्तमान आयु पूछी है, श्याम की दो का गुणा कर दो क्योंकि श्याम की आयु का अनुपात दो है, तो दो का गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा साठ, ये पंद्रह साल पहले है, तो वर्तमान के लिए पंद्रह और जोड़ दो, पिचहत्तर आंसर आ गया, सेवेंटी फाइव।
75 आपका राइट आंसर आ चुका है। अब आपको लग रहा होगा सर लड़ाई कंसेप्ट ही नहीं आता हमें, तो मत आने दो ना यार, सब सिखा दूंगा मैं, मेरी जिम्मेदारी है। लेकिन कैसे सीख पाओगे बिना पढ़े, ये सोचो ना। आप अभी शुरुआत ही कर रहे हो एक तरीके से, तो बस ये सोचो कि निश्चिंत होकर पढ़ना है और फिर एक ही एक ही जगह से पढ़ना है, ये जरूरी है। दस जगह जाओगे कुछ नहीं मिलेगा हाथ में, लास्ट में कुछ भी नहीं आएगा। ये सच बोल रहा हूं मैं, विश्वास मानिए मेरी बात का। और अगर भरोसा है तो आप पढ़ सकते हैं, मैंने काफी बच्चों को पढ़ाया है, मुझे अच्छे से पता है, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, पहला क्वेश्चन, ये नीचे कमेंट में आंसर देने हैं। ये आपका दूसरा, तीसरा क्वेश्चन होमवर्क, ये देने हैं, ये कर सकते हो, परसों पढ़ाया था बोर्ड मॉस में। चौथा, पांच डीआई है, ये आपको सॉल्व करनी है, ठीक है। ये क्वेश्चंस आपके होमवर्क में मैंने दे दिए, ठीक है my dear, चीजें क्लियर है भाई। जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो वीडियो को जरूर लाइक करें, सेशन को जरूर लाइक करें। साथ के साथ मैं हर चीज आपके लिए करता हूं, टेस्ट भी लेता हूं हर वीक। थर्सडे को हमारा टेस्ट हुआ था, मैंने बताया भी था आपको, ठीक है my dear. तो टेस्ट अब एक आपका हमेशा होता है। अनअकैडमी पर भी मैं टेस्ट लिया करूंगा, आपका फ्री टेस्ट लिया करूंगा, वो मैं बताऊंगा कब होगा, ठीक है। तो मैं सब चीज बताऊंगा कि स्पेशल क्लासेस में कैसे कैसे आप जाएंगे। उससे पहले आप स्पेशल क्लास में जाने से पहले मैं बता देता हूं कि आप मुझे फॉलो कर लेना, मेरा नाम सर्च कर लेना, यहां पर मेरी प्रोफाइल आ जाएगी साहिल खंडेलवाल के नाम से, मुझे फॉलो कर लेना जिससे कि मेरी सारी क्लास आपको दिख जाए, ठीक है। अनअकैडमी पर मैं नंबर वन एजुकेटर हूं एसएससी एग्जाम्स का, और आपको मैं railway में भी नंबर ही बनाऊंगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और ये बिना कोई बात के नहीं होती है चीजें यार, आपके साथ मेहनत की जाती है और मैं पूरी मेहनत कर रहा हूं आपके साथ, ये ध्यान रखना, ठीक है my dear. बस, और मेहनत के साथ ही सारी चीजें होती है, और ये मेरी मेहनत है जो आपको मैं पहुंचा सकता हूं ऊपर लेवल तक। लेकिन आप भरोसा इस बात का रखना कि जो आप पढ़ रहे हो, जो आपको सलाह दी जा रही है, प्लीज उसको माने, ठीक है। चलिए, मेरा फाउंडेशन बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप लोग जितने भी विद्यार्थी हैं जो railway से हटकर सीईटी की तैयारी करना चाहते हैं, बहुत सारे विद्यार्थी यहां पर बहुत सारे सीईटी के बारे में भी सोच रहे होंगे, तो मैं तैयारी करवाना शुरू कर दिया है मैंने फाउंडेशन बैच में। मेरा फाउंडेशन बैच कहां मिलेगा, कैसे मिलेगा, मैं बता देता हूं। ये जीरो से हाई लेवल बैच है, कंप्लीट मैथ पढ़ाई जाएगी, जिसमें एसएससी, बैंक और railway तीनों का सिलेबस कंसिस्ट है। बारह महीने का ये कोर्स लगेगा। उसके बाद टेस्ट सीरीज भी इसमें मिलेगी, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, यानी कि ऑल सब्जेक्ट भी मिलेंगी।
बाकी सब्जेक्ट भी पूरा मिलेगा इसमें, है ना, सीईटी वाला। साहिल टेन आपको कोड लगाना है बिना किसी गैप के अनअकैडमी पर, ठीक है। ये बैच मेरा चल रहा है और इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, रनिंग बैच है ये, अभी नहीं बनाया, रनिंग बैच है ये ऑलरेडी। एसएससी एग्जाम्स पर जाना है, उसके बाद में गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, बारह महीने का लेना है, मैंने पहले ही बता दिया। एंटर रेफरल कोड में साहिल टेन कोड लगा देना, अप्लाई कर दीजिए, सारा काम हो जाएगा अपना। क्लास कैसी लगी जल्दी से मुझे बता दीजिए। बोर्ड मास क्या होता है? <laughs> अब यही है ना, बच्चे नए आते हैं हर दिन। बोर्ड मॉस मैंने पढ़ाया है, आप जैसी सर्च करोगे बोर्ड मॉस मेरी वीडियो आएगी, पांच लाख बच्चों ने देख चुके हैं वो, ठीक है, आप भी जाकर देखिए। मैंने जो भी क्लासेस ली हैं मैं कल से उनकी प्लेलिस्ट के बारे में बताऊंगा आपको, है ना। एनटीपीसी सफलता बैच की प्लेलिस्ट है, आप जाके देखिए। ऐसे लिखना, चलो मैं बताता हूं, है ना, बता ही देता हूं, है ना। आप क्या लिखना, गूगल पर आ, मतलब यूट्यूब पर जाना, ऐसे लिखना एनटीपीसी सफलता बैच, या फिर ऐसे लिख देना math by Sahil, NTPC math by Sahil sir, ठीक है। इससे क्या होगा, wifistudy पर, wifistudy पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो प्लेलिस्ट का एक ऑप्शन होता है हर चैनल पर, है ना, प्लेलिस्ट का एक ऑप्शन होता है, उस प्लेलिस्ट के ऑप्शन पे जाओ, वहां से मैंने अभी आपको मंडे टू फ्राइडे पढ़ाया है, वो वीडियो देख लो। मंडे से फिर दोबारा स्टार्ट होगा जो चल रहा है वो, ठीक है। चलिए, thank you so much, have a nice day, bye bye, मिलते हैं आपसे, love you all, have a nice day. अरे पीडीएफ कहां मिलेगी सर, पीडीएफ कहां मिलेगी? रोज बताता हूं कि पीडीएफ आपको कमेंट ऑप्शन में मिलेगी। कहां मिलेगी? कमेंट में, कमेंट में मिलेगी पीडीएफ, है ना। कमेंट में पिन करवा देता हूं, हर दिन पिन करवाता हूं पीडीएफ, हर दिन कमेंट में पिन होती है। अब उतने में जाना तो नीचे पड़ेगा ना, फोन पे नीचे कमेंट होता है, उसमें पिन करवा देता हूं, डेली करवाता हूं। कल वाली वीडियो, कल वाली पीडीएफ भी कल वाली वीडियो के अंदर पिन है, और आज वाली वीडियो के अंदर आज वाली पीडीएफ पिन होगी, तो ऐसे चलता है, ठीक है। नहीं नहीं, साढ़े बारह बजे आज क्लास नहीं हो, साढ़े बारह बजे वाला क्लास मंडे टू फ्राइडे होता है, ग्यारह से बारह जो भी क्लास है मंडे टू फ्राइडे होता है, है ना, ये पहले ही बता रखा है ना आपको। चलिए, अब कमेंट सेक्शन कहां होता है? अरे नीचे वीडियो के नीचे मिल जाएगा।
नहीं कल नहीं हुआ था क्योंकि कल मेरी तबीयत खराब थी, फिर मैंने मेडिसिन ली, थोड़ा तबीयत ठीक हुआ, मैंने ग्यारह बजे वाली क्लास ली। इसके बाद अब भी मैं रेस्ट करूंगा, मेडिसिन लूंगा और मंडे तक परफेक्ट होकर फिर मंडे से कंटिन्यू क्लासेस चलेंगी जो मेरी चलती आई हैं। ठीक है my dear, इसी वजह से, ठीक है ना, तो ये इसलिए मैं बता रहा हूं आपको। कहाँ मिलेंगी? हाँ ठीक है, बस पढ़ाई करते रहो, मैं आपको परफेक्ट बनाना चाहता हूं, मेरा सिर्फ यही उद्देश्य है। आज S C F L C M नहीं होगा, मंडे से होगा। कल मेरा इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि मेरा तबीयत थोड़ा खराब था, है ना, इसी वजह से। कल मैं दिल्ली पुलिस कराऊंगा, कल मेरा दिल्ली पुलिस का होगा ग्यारह बजे, कल मेरा दिल्ली पुलिस होगा। अभी तो मैं सिर्फ एक एक क्लास ही ले रहा हूँ क्योंकि मना किया है डॉक्टर ने ज़्यादा क्लास लेने से, इसलिए मैं सिर्फ ये ग्यारह बजे वाला क्लास ले रहा हूँ एक दो दिन के लिए, फिर उसके बाद मुझे कंटिन्यू करना है सभी क्लासेस को। कल मेरा ये होगा दिल्ली पुलिस ग्यारह बजे संडे को। तो सैटरडे संडे क्या होता है, हम स्पेशल इवेंट लगाते हैं जिससे कि जरूरी रहता है कि बच्चे दिल्ली पुलिस वाले भी पढ़ पाएँ। बाकी मंडे टू फ्राइडे एनटीपीसी चलता ही रहता है हमेशा, ठीक है। कल का ग्यारह बजे ही है, कल का कोई प्रोग्राम मैंने रखा नहीं क्योंकि अभी थोड़ा बहुत ठीक हो जाए तो उसके बाद फिर मैं कंटिन्यू करूंगा भाई, क्योंकि लेनी तो कंटिन्यू सारी क्लासेस ही है ना, तो थोड़ा रेस्ट करके लेना ज़्यादा बेटर है, है ना, फिर लंबी चली जाएगी, दिक्कत आ जाएगी। नहीं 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 वो नहीं है, मेरे तो यहाँ दर्द है, बस कान के नीचे थोड़ा सा दर्द है। तो ये सारी चीज़ें मंडे टू फ्राइडे क्या पूरा कंटेंट बनाना पड़ता है, तो इसी वजह से सब कुछ कर रहे हैं ना। तो टेक केयर, ध्यान रखना अपना, आप भी थोड़ा स्वस्थ रहना, घर से बाहर मत निकलना भैया, है ना, चीज़ें बहुत फैल रही हैं, खामों का बेड पे पड़ जाओगे तो फिर पढ़ नहीं पाओगे, और सबसे बड़ी चीज़ है पढ़ाई कंटिन्यू रखना। तो अपना ध्यान रखो, खुद ही रख सकते हो आप अपना ध्यान। हाँ मेरा जो फाउंडेशन बैच है उसमें आपको सारी क्लासेस मिलेंगी जो भी मेरी चल रही हैं, है ना। ये मेरा जो फाउंडेशन बैच चल रहा है ना एसएससी कैटेगरी में, ये साहिल टेन कोड लगाकर आप जुड़ सकते हो। ये उसके लिए है जो सीईटी एग्जाम है ना, सीईटी के लिए है ये, अभी से ही मैंने चालू कर दिया। Best preparation for upcoming exam model, क्योंकि क्या होता है कि स्टूडेंट के लिए उस टाइम टाइम नहीं रहेगा। कुछ लोग चाहते हैं कि भाई अब तक मैं फॉर्म ही नहीं भरा मैंने एनटीपीसी का, लेकिन फिर भी मैं तैयारी करना चाहता हूं आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। कुछ लोग क्या होते हैं, टेंथ में होते हैं, टेंथ में होते हैं, ट्वेल्थ में होते हैं, या फिर ग्रेजुएशन के बीएससी में होते हैं, या एमए में होते हैं, या बीए में होते हैं, तो उनको क्या करनी होती है, तैयारी करनी होती है। अब मैथ आती नहीं है, सही बताऊं बात, टू बी ऑनेस्ट, तो मैथ में होती है प्रॉब्लम। तो इस वजह से मैंने ये कोर्स लॉन्च किया जिससे कि वो शुरू से पढ़ सकें और फिर उनको वीडियो देखनी है सारी की सारी। तो ये एसएससी में मिलेगा, सब सब्जेक्ट मिलेंगी इसमें आपको, एसएससी एग्जाम्स में मिलेगा ये आपको। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर जाकर एसएससी एग्जाम में जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, बारह महीने का है, और एंटर रेफरल कोड में साहिल टेन कोड लगाना है आपको। साहिल टेन बिना किसी गैप के लगाना है, कोई गैप नहीं देना, अप्लाई कर देना इसको, ठीक है। बस ये कोड लगाओगे तो डिस्काउंट मिलेगा आपको, है ना। ये स्पेशली उन भी स्टूडेंट के लिए जो परफेक्ट तैयारी करना चाहता है, एसएससी वालों के लिए तो है ही, साथ के साथ सीईटी वालों के लिए भी है। नहीं, मैं अभी इसी ऐप पर पढ़ा रहा हूँ, अनअकैडमी पर, है ना। छुट्टी कौन से दिन रहेगी? मंडे टू फ्राइडे तो मन लगाकर पढ़ना है, सैटरडे संडे आप रेस्ट कर सकते हो, आपकी इच्छा है, लेकिन मंडे टू फ्राइडे तो पढ़ना ही पढ़ना है। ये तो ये समझ लो कि जिंदगी का सबसे बड़ा टाइम आप जी रहे हो, है ना। तो चलता हूं फिर मैं, इजाजत चाहता हूं आपसे, थोड़ा सा आराम कर लेते हैं, फिर बाकी परसों से क्लास लेनी है continue. Take care, love you all, have a.